Guys, welcome to my channel Somya tarot card reading. और इस समय पर गाइस, इस समय पर जो मैं रीडिंग करने जा रही हूँ एक्वेरियस के लिए करने जा रही हूँ। एक्वेरियस 2024 कैसा रहने वाला है आपके लिए, आपकी लव लाइफ क्या होगी दस दो हज़ार चौबीस में, आपका रिलेशनशिप कैसा होगा, आपकी मैरिड लाइफ कैसी होगी, आपका जो भी रिश्ता है आपके पर्सन के साथ कैसा होगा 2024 में। क्या 2023 की तरह ही जाएगा ये 2024 या 2024 में उम्मीदें होंगी, कुछ अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ मिलेंगी, न्यू बिगनिंग होगी, मैरिज होगी, क्या होगा 2024 में? चलिए चेक करेंगे। एक्वेरियस आपके लिए है ये रीडिंग, तो आपके पर्सन की एनर्जीज़ को भी मैं रीड करके बताऊंगी। एक्वेरियस अगर आपके कोई पर्सन है, कोई पार्टनर है, तो उनकी एनर्जीज़ को भी बताऊंगी मैं रीड करके। एंड आपका करियर, ठीक है, आपका करियर भी मैं बताने वाली हूँ, आपका हेल्थ, जो भी चीज़ें आएंगी एक्वेरियस मैं आपकी बताने वाली हूँ 2024 के लिए। बाकी सारी साइन की रीडिंग्स मैं, ऑल साइन की रीडिंग्स को मैं लेकर आने वाली हूँ अपने इस चैनल के ऊपर। सो प्लीज़ सब्सक्राइब करके रखिएगा चैनल को एंड नोटिफिकेशन को भी ऑन करके रखिएगा। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। सो let's see, देख लेते हैं एक्वेरियस क्या है 2024 में। भाई 2024 मैं तो यही बोलूँगी कि सबके लिए बहुत अच्छा अच्छा हो, इंक्लूड मी गाइस, मेरे लिए भी बहुत अच्छा हो, आप सबके लिए बहुत अच्छा हो। तो चलिए देख लेते हैं 2024 में क्या क्या होने वाला है। तो फर्स्ट कार्ड मैं लेती हूँ एक्वेरियस आपके लिए और आपके पर्सन दोनों के लिए। सो कमेंट सेक्शन में जब तक मैं कार्ड शफल कर रही हूँ, जब तक जय माता दी लिखिए, ओम नमः शिवाय लिखिए, जय श्री राधे कृष्णा लिखिए, इतना लिखिए कमेंट सेक्शन बॉक्स में। अच्छा लगता है जब पढ़ते हैं। तो चलिए देखते हैं Aquarius. Oh wow nice, the sun का कार्ड बहुत पॉजिटिव है। ओ my God, इतनी बड़ी हैप्पीनेस मिलने वाली है आपको रिलेशनशिप में एक्वेरियस। बहुत बड़ी खुशखबरी, कुछ अच्छा होने वाला है। मैं आपसे एक चीज़ बोलूँगी एक्वेरियस कि लव रिलेशनशिप हो आपका बहुत ही ब्यूटीफुल दिख रहा है। करियर को लेकर 2024 एक्वेरियस आपका बहुत ही ब्यूटीफुल जाने वाला है। फर्स्ट कार्ड ही द सन का है, मतलब जैसे देख रहे हो ना, सन में ब्राइट लाइट्स है, है ना, सन कैसे जगमगा रहा है, कुछ इसी तरह रहने वाला है आपका 2024 एक्वेरियस। आपकी लाइफ में सबसे शानदार, जितना भी आपका टाइम है, जितने भी आपकी एज है, उसमें सबसे शानदार ये साल आपका रहने वाला अभी तक का 2024। एकदम सन की रेज आ रही है आपका करियर में, जहाँ तक, क्योंकि करियर में एनर्जीज मुझे यहाँ पर बहुत ज़्यादा आपकी ब्यूटीफुल आ रही है। मतलब अगर आप रिलेशनशिप में अभी तक बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में थे, रिलेशनशिप में कोई बात नहीं बन रही थी एंड कहीं ना कहीं आप अकेलापन फील कर रहे थे एक्वेरियस, कोई न्यू बिगनिंग नहीं मिल रही थी, या फिर आ, मतलब एनर्जीज पूरी तरीके से आपकी वर्क नहीं कर रही थी, तो मैं बोलूँगी कि सन के कार्ड के साथ अब आपकी लाइफ में एक सक्सेसफुल एनर्जीज को मैं एक्वेरियस देख रही हूँ। और दूसरी चीज़, आपका करियर को लेकर भी बहुत ज़्यादा उम्मीद है। मतलब अगर मैं बोलूँ एक वर्ड की भाई उम्मीदों भरा साल है 2024, है ना। बहुत कुछ अच्छा अच्छा आप इस साल देखने वाले हो एक्वेरियस। बहुत ही ब्राइट लाइट आ रही है यहाँ पर, बहुत ही आ, पूरा डिवाइन का सपोर्ट रहेगा आपको, एंजल्स का पूरा ब्लेसिंग रहेगा और एनर्जीज बहुत पॉजिटिव है। आप देख लीजिएगा बॉटम ऑफ द कार्ड यहाँ पर मैं ले रही हूँ नाइन ऑफ वेंट्स। तो देखिए नाइन ऑफ वेंट्स क्या कह रहा है। नाइन ऑफ वेंट्स ये कह रहा है कि देखिए एनर्जीज के अकॉर्डिंग आप अपनी लाइफ में कहीं ना कहीं एक्वेरियस पीछे हो गए थे एनर्जीज के अकॉर्डिंग, ठीक है, कार्ड के अकॉर्डिंग। मतलब कुछ समय आपने पीछे ऐसा देखा है, पास्ट में कुछ ऐसा टाइम देखा है आपने, चाहे आपका करियर हो चाहे आपका रिलेशनशिप हो, जिसमें मतलब एक निगेटिविटी सी आ गई, आपकी उम्मीदें ही ख़त्म हो गई थी। लेकिन ये जो कार्ड है ना, ये कार्ड नाइन ऑफ वेंट्स का, ये कार्ड ये कह रहा है कि भाई अब तुम वापस आ जाओ, तुम्हारी लाइफ में एक अच्छे अच्छे चेंजेस आने वाले हैं, तुम्हारी लाइफ में हैप्पीनेस लौट कर आने वाली है। जो हैप्पीनेस तुम इतने टाइम से मिस कर रहे थे, जिस हैप्पीनेस के लिए तरस रहे थे, है ना, चाहे फिर मैं बोलूँगी चाहे करियर की तरफ से हो चाहे रिलेशनशिप की तरफ से हो, क्योंकि एनर्जीज को मैं टोटल एनर्जीज को देख रही हूँ। मतलब खुशी किस वजह से आई ये नहीं आप समझ सकते हो। खुशियाँ आ रही हैं, बस अब दरवाज़ा खोल के रखिएगा एक्वेरियस, बहुत तेज़ी से आपकी लाइफ में आ रही है। तो यहाँ पर टेन ऑफ वेंट्स मतलब वो हैप्पीनेस जो जा चुकी थी वो लौट कर आ रही है। रिलेशनशिप के लिए अगर मैं केवल रिलेशनशिप की बात करूँ तो पास्ट का कोई पर्सन था जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा स्ट्रेस फील कर रहे थे एक्वेरियस, वो लौट कर आपकी लाइफ में वापस से आने वाला है। एंड उसके साथ आपका रिलेशनशिप बहुत ही स्मूथ चलने वाला है 2024 में। स्ट्रॉन्ग एनर्जीज आ रही है, एक तरीके की बॉन्डिंग आप दोनों के बीच में अच्छी होने वाली, अंडरस्टैंडिंग बहुत अच्छी होने वाली है रिलेशनशिप को लेकर। एक न्यू बिगनिंग आपके पार्टनर के साथ आपकी दिखाई दे रही है। एंड वेंट्स है ना, तो मतलब फिर से वही चीज़ मेरे को दिख रही है, बार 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 दिख रही है, तो मैं बार बार बोलूँगी क्योंकि आपकी जो हैप्पीनेस चली गई थी ना एक्वेरियस, वो हैप्पीनेस लौट कर आ रही है आपकी लाइफ में, ये चीज़ मेरे को यहाँ पर दिख रही है। तो भाई दो कार्ड से तो मुझे यहाँ पर यही दिख रहा है कि बहुत ही शानदार जाने वाला है ये साल आपके लिए। हेल्थ के लिए देख लेते हैं भाई, हेल्थ में तो न्यू बिगिनिंग दिख रही है मुझे। अब आप बोलोगे मैम न्यू बिगिनिंग कैसी? भाई देखिए, अगर आप पीछे कुछ टाइम से हेल्थ में इश्यूज आप फेस कर रहे थे, ठीक है, हेल्थ को लेकर अपसेट थे, बार बार ऐसी चीज़ें हो रही थी, हेल्थ को डाउन हो रही थी, फिर ठीक हो रही थी, फिर ठीक हो रही थी, फिर कुछ प्रॉब्लम्स आ रही थी, कुछ इश्यूज आ रहे थे हेल्थ को लेकर ख़ास तौर पर, तो मैं यहाँ पर बोलूँगी कि समय बहुत अच्छा है एक्वेरियस। जो करना है आपको अपने करियर में आगे बढ़ना तो आगे बढ़िए, क्योंकि हेल्थ आपका साथ देने वाली है पूरी तरीके से। कप्स है ना, कप्स में एक आपको फिश दिख रही होगी जो कि जो कि एक न्यू बिगनिंग का साइन है, एक एंजल साइन है, जो कि आपको ये कह रहा है कि लगातार आपकी लाइफ में एनर्जीज जो है वो पॉजिटिव एनर्जीज आती जा रही हैं एक्वेरियस।
आप इस साल का, मैं तो आपको यही बोलूँगी कि आप इस साल का लाभ उठाइए। एक सक्सेसफुल ईयर आपके लिए 2024 साबित होने वाला है, एक न्यू बिगनिंग आपकी लाइफ में होने वाली है और कहीं ना कहीं करियर में कुछ ऐसा हो जाएगा एक्वेरियस जिसकी आपने उम्मीद भी नहीं की होगी। ऐसा कुछ 2024 में आपके करियर में बहुत बुलंद करियर हो सकता है। दूसरी चीज़, हेल्थ को लेकर बहुत पॉजिटिव होने वाला है ये साल आपके लिए। आप एक्वेरियस की जो राशि है वो अपनी मून साइन, चंद्र राशि, अपनी नेम राशि, सन साइन से भी देख सकते हैं इसको। वैसे तो जहाँ तक मैं बोल रही हूँ ये मून साइन के फेस बेस पर बोल रही हूँ, ठीक है, लेकिन आप सन साइन वीनस साइन से भी देख सकते हैं। एंड पार्टनर की तरफ से कार्ड ले लेती हूँ एक्वेरियस। एक न्यू बिगनिंग स्टार्ट होने वाली है मैरिज को लेकर, कुछ मैरिज की एनर्जीज दिख रही है एक्वेरियस। तो कहीं ना कहीं देखिए बहुत सारे लोग होंगे एक्वेरियस, है ना, बहुत सारे कुंभ राशि के लोग होंगे जो मुझे देख पा रहे हैं, सुन पा रहे हैं। तो मैं यहाँ पर बोलूँगी कि अगर आपकी शादी को लेकर बहुत ज़्यादा निराशा हो रही थी एक्वेरियस, पिछले काफ़ी टाइम से शादी डिले पर डिले हो रही थी, है ना, पर्सन की तरफ से कमिटमेंट नहीं मिल रहा था, मिल भी रहा था तो कहीं ना कहीं ऐसा मिल रहा था कि आप समझ ही नहीं पा रहे थे, फैमिली इश्यूज आ रहे थे, है ना, शादी को लेकर लगातार रुकावट देख रहे थे और दिल टूट रहा था एक्वेरियस आपका बार बार, क्योंकि एनर्जीज ऐसी आ रही है कि पीछे काफ़ी टाइम से आप शादी के लिए बहुत कोशिश कर रहे हो कि हाँ भाई शादी हो जाए, लेकिन शादी जो है वो हो ही नहीं रही है, कहीं कुछ रुकावट, कहीं कुछ रुकावट, ऐसी लगातार आप फेस कर रहे हो एक्वेरियस। तो मैं आपसे ये बोलने वाली हूँ कि भाई देखो, अब निराश होना तो बंद ही कर दो, है ना, क्योंकि निराशा का आप कोई भी वर्ड आपके लिए अच्छा नहीं लग रहा है मेरे को बोलते हुए, क्योंकि एक्वेरियस एक नया उजाला, एक नया सवेरा, एक न्यू बिगनिंग होती दिख रही है शादी को लेकर। भाई यहाँ पर पार्टनर जो है वो बहुत तेज़ी से कोई पर्सन जो है वो आपकी लाइफ में लौट कर आ रहे हैं और न्यू बिगनिंग भी आपकी किसी के साथ हो सकती है। शादी को लेकर बहुत ज़्यादा एक अच्छी एनर्जीज को मैं यहाँ पर देख रही हूँ, ठीक ठीक है। और पर्सन की तरफ से ही अगर पार्टनर है कोई और उसके साथ ही पर्टिकुलर लव मैरिज की एनर्जीज यहाँ पर दिख रही है, तो फिर शादी को लेकर भी आपका जो साल है वो साल के एंड होते होते आपकी मैरिज हो जानी चाहिए एक्वेरियस कार्ड के अकॉर्डिंग। सो सब्सक्राइब करके ज़रूर रखिएगा भाई। यूनिवर्स से मैं प्रार्थना करूंगी अपने सब्सक्राइबर्स के लिए कि जो भी subscribe, like, share, comments follow करें मेरे चैनल को, मेरे व्यूवर्स, ईश्वर करे 2024 उनके लिए बहुत अच्छा हो। सो, यहाँ पर सिक्स ऑफ वैंड्स एंड अच्छा ठीक है, एक चीज़ मैं और बोलूँगी भाई एक्वेरियस, एक भी कार्ड ऐसा है ही नहीं जिसको मैं ये बोलूँ कि भाई आपके लिए ये कार्ड नहीं है या फिर ये कार्ड नहीं है या फिर आप ये करो वो करो, सारी कार्ड से पॉजिटिव एनर्जीज आ रही है। तो यहाँ पर एक चीज़ और बोलना चाहूँगी, एक्वेरियस पर्सन जो है वो कहीं ना कहीं अपने दिल की बात कह सकते हैं, वो छुपे हुए सीक्रेट्स जो बहुत टाइम से आपको लग रहा था कि मुझे पता चल जाए, एक बार ही पता चल जाए इस पर्सन की असलियत या इस पार्टनर का कुछ भी, लाइक थर्ड पर्सन की असलियत, कोई भी चीज़ ऐसी सीक्रेट्स जो बहुत टाइम से कहीं ना कहीं दिल में पता थी आपको, लेकिन खुलासा नहीं हुआ था, तो वो चीज़ भी आपके सामने आने वाली है। और पर्सन की तरफ से मैं देख रही हूँ बहुत प्यार मिलने वाला है आपको अपने पार्टनर की तरफ से। और ये वाला कार्ड अगेन आपके करियर को लेकर बड़ी बड़ी बातें कर रहा है और यहाँ पर फाइनेंशियल कंडीशन भी आपके एक्वेरियस अच्छे होने वाले हैं। अच्छा, कुछ चीज़ें मैं आपको बता दूंगी, ठीक है, मैं आपको बता देती हूँ, उन चीज़ों से आपको बचना है। मैं डरा नहीं रही हूँ, लेकिन मैं देखिए एक एस्ट्रोलॉजर क्या होता है ना कि सारी चीज़ों को बताए, है ना। तो यहाँ पर मैं कुछ चीज़ें ऐसी देख रही हूँ कि कहीं कहीं आप एक्वेरियस किसी बात को लेकर ओवर थिंकिंग करते रहते हैं, तो वो नहीं करनी है आपको, क्योंकि बेवजह की ओवर थिंकिंग से देखिए कोई फ़ायदा नहीं होता। अगर आप अभी ओवर थिंकिंग कर रहे हो किसी चीज़ को लेकर, है ना, देन उसके बाद आपका वो काम बड़ी इजी तरीके से हो जा रहा है, उसमें तो लग बाद में पता चलता है अरे मैंने तो बेकार ही इतना ज़्यादा ओवर थिंकिंग की, ये तो चीज़ें वैसे ही सॉल्व हो गई। तो ओवर थिंकिंग नहीं करनी। दूसरी चीज़ देखिए, सरकारी नौकरी का बहुत बड़ा योग दिख रहा है। सरकारी नौकरी आपकी 2024 में लगती दिख रही है मुझे। मतलब अगर आप काफ़ी टाइम से सरकारी नौकरी के लिए, गवर्नमेंट जॉब के लिए बहुत ज़्यादा एफर्ट्स कर रहे थे एक्वेरियस, और कहीं ना कहीं आपका नहीं हो पा रहा था, तो मैं बोलूँगी कि ये समय बहुत अच्छा है। तो यहाँ पर जितनी मेहनत करनी है ना भाई एक्वेरियस कर लीजिएगा करियर को लेकर, है ना। तो इस गवर्नमेंट जॉब का बहुत बड़ा योग दिख रहा है। फर्स्ट कार्ड ने ही मुझे बता दिया गवर्नमेंट जॉब तो लगेगी लगेगी, है ना। तो अगर तैयारी वगैरह कर रहे हैं तो ज़रा अच्छे से ईमानदारी से कर लीजिएगा। एक्वेरियस वैसे काफ़ी सिंसियर होते हैं, लेकिन वही है ना, तो थोड़ा सा बताना होता है तो मैं यहाँ पर यही बोलूँगी। दूसरी, गुस्से से बचना है, ओवर थिंकिंग से बचना है, एफर्ट्स अच्छी तरीके से कर लेना गवर्नमेंट जॉब के लिए, अगर गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हो तो। सो गाइज़, ये थी मेरी रीडिंग। अगर आपको मुझसे पर्सनली तौर पर बात करनी है, आपको लगता है कि मैं मैम से बात कर लूँ, और तो आप कर सकते हैं। नंबर है nine five four zero one one nine six five zero, सिर्फ और सिर्फ यही नंबर है मेरा। इस नंबर पर मैसेज करके अपॉइंटमेंट बुक करके आप मुझसे रीडिंग ले सकते हैं। लास्ट कार्ड देख लेती हूँ आपके पर्सन की तरफ से क्या कह रहे हैं आपके पर्सन आपसे 2024 में। देखिए, आपके पर्सन की जो एनर्जीज आ रही है आपके पर्सन ही, मतलब कहीं ना कहीं कुछ ऐसा हुआ ज़रूर है जब भी ये दो हज़ार ये जब भी ये वाला कार्ड आया है मेरे पास, ठीक है। देखो आप इस कार्ड को, ये पर्सन कह रहे हैं क्योंकि कहीं ना कहीं उनको ऐसा फील हो रहा है कि उनकी गलती थी, उनकी मिस्टेक की वजह से आप दोनों के बीच में दूरी आ गई थी। तो ये गलती अपनी मानने को तैयार है। सबसे बड़ी चीज़ है कि अपनी गलती मानने को तैयार है। जब इंसान अपनी गलती मान लेता है तो फिर कहीं ना कहीं वापस से वो गलती नहीं दोहराता है। तो आपके पर्सन गलती मानने को तैयार है और वो पूरी तरीके से आपका साथ देने के लिए वापस आ रहे हैं। सो गाइज, ये थी ब्यूटीफुल सी रीडिंग आपकी 2024 के लिए। कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बता दीजिएगा कैसी लगी आपको मेरी रीडिंग, और बाकी की राशियों वाले लोग भी कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर करिए अपनी अपनी रीडिंग के लिए। And take care, bye bye.